भारतिय जंता पार्टी अगर इस देश में किसी एक शक्स को अपनी चुनौती समझती है वो है अरवंद केजरिवाल जैसे कंस को ये मालूम था, उसे पता था कि देव की नंदन भगवान श्रीक कृष्ण ही उनका पतन करेंगे, उनका अंत करेंगे ऐसे ही भाजपा भली भांती ये बात जानती है कि अरवंद केजरिवाल के हातों ही बीजेपी का काल होगा, बीजेपी की राजनीती समाप्त होगी, बीजेपी चुनावी रण के मैदान में चुनाव खारेगी ठीक उसी तरह जैसे कंस ने हर संभव प्रयास किया कि भगवान श्री कृष्ण को रोका जाए, जन के उपरांत उन्हें हानी पहुँचाई जाए, वो पूरा गाथा हमने देखी पढ़ी कुछ उसी प्रकार हर संभव प्रयास भाजपा करती जा रही है कि आम आदमी पार्टी को खतम किया जाए, आम आदमी पार्टी के नेताओं को पकड़ के जेल में डालो, उन्हें कोट कचेरी में फसा के रखो, गवर्नर और लेटिनन गवर्नर के द्वारा सरकारों को ठप क करो, यह सारे प्रकरन का वस एक युद्देश है कि आम आदमी पार्टी कमजोर करो, अर्विन केजरिवाल को खतम करो, और आज उसी श्रिंखला में अपना आखरी दाओ जो भाजपाच चलने जा रही है, वो है अर्विन केजरिवाल जी की गिरफतारी, बीजेपी को यह ल सरकार ठप हो जाएगी, बंद हो जाएगी, लेकिन मैं भाजपा को एक कहना चाहता हूँ, कि हम सब आम आदमी पार्टी के कारे करताओं ने, सांसदों ने, विधायकों ने, पार्शदों ने, जन प्रतिनिधियों ने, हाज जोड़कर यह अपील करी है, मानिये मुख्यमंत साब स्तीफा दे दे और सरकार ठप हो जाए, लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे, चाहे क्याबिनेट की मीटिंग जेल से करनी पड़े, चाहे सारे मस्तफून फैसले जेल से लेने पड़े, अधिकारियों को जेल में आकर फाइले साइन करवानी पड़े, सरकार जेल से पारा निवेदन मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी से है, और इसी के चलते, जैसा कि आप जानते हैं, आम आदमी पार्टी कोई भी फैसला जनता से बिने पूछा नहीं लेती, जनता से पूछे बिना कोई फैसला नहीं लेती है, और आम आदमी पार्टी ने इस जर्फार वख़ेंगे हैं आई मेख़ेंभी, बड़े बैटे, अर्विंद केज्रिवाल को मुख्यमंतरी बनाया अगर आज भाजपा मुख्यमंतरी आर्विंद केज्रिवाल जी को गिरफ्तार करती है तो क्या उन्हें इस्तिफा देना चाहिए या उन्हें जेल से सरकार चलानी चाहिए ये एक signature campaign एक महत्वपून campaign के माध्यम से, referendum के माध्यम से हम जनता से चर्चा करेंगे और जो signature campaign का conclusion होगा जो जनता की राय होगी वो आपके सामने कुछ दिनों बाद ठकेंगे